सो हे व्हाट्सअप गाइस, कैसा आप सभी। सो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं वीवो के T1 Pro smartphone के बारे में और इसके लिए फाइनली इंडिया में FuntouchOS 14 based on Android 14 का बीटा अपडेट है वो रोल आउट होना स्टार्ट हो चुका है और इस बीटा अपडेट के अंदर आप लोगों को बहुत सारे नए फीचर्स हैं वो देखने को मिलते हैं। सो कौन-कौन से नए फीचर्स को इस अपडेट के अंदर ऐड किया गया है और क्या आप लोगों को इस अपडेट को इंस्टॉल करना चाहिए या फिर नहीं, क्योंकि ये एक बीटा अपडेट है और इसके अंदर आप लोगों को बग्स है वो भी देखने को मिल सकते हैं। सो कंप्लीट इस वीडियो को वॉच करते रहिए। वीडियो अगर आपको ये पसंद आती है तो आप लोग वीडियो को लाइक कर सकते हो। चैनल पे अगर आप लोग पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लेना, ताकि फ्यूचर में जैसे कोई बड़ा अपडेट है वो रिलीज होता है तो वीडियो आपको हमारे चैनल पे देखने को मिल जाएगी। सबसे पहले हम लोग बात करें इस अपडेट के बारे में, अपडेट की साइज के बारे में। सो five dot sixty one G B की काफी एक बड़ी साइज का अपडेट है वो यहाँ पर रोल आउट किया गया है, जो कि मोबाइल डाटा से तो इंस्टॉल करना नामुमकिन है, इसलिए आप लोगों को वाईफाई या फिर एक्स्ट्रा डाटा पैक है उसका रिचार्ज यहाँ पर करवाना ही होगा। और एक बात और, रोक रोक के इस अपडेट को बिल्कुल भी इंस्टॉल मत करना, हो सके कोशिश करना एक साथ में अपडेट को इंस्टॉल करने की, उससे अपडेट है वो स्मूथली डाउनलोड और इंस्टॉल होगा और उससे आप लोगों के फोन के अंदर ग्लिच या फिर प्रॉब्लम है वो भी यहाँ पर नहीं आएगी। अपडेट का वर्जन नंबर और फोन का वर्जन नंबर है वो आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हो। वैसे तो इस अपडेट के अंदर काफी सारी चीजें हैं वो यहाँ पर मेंशन की गई है, लेकिन एक एक करके मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। फर्स्ट, इस अपडेट के अंदर सबसे बड़ा चेंज है वो आपको मिलेगा कंट्रोल सेंटर के अंदर। कंट्रोल सेंटर की फुल्ली जो डिजाइन है वो आप लोगों को यहाँ पर चेंज देखने को मिलती है। हाफ कंट्रोल सेंटर है वो कुछ इस टाइप से यहाँ पर नजर आता है और बाकी अगर आप लोग इसको स्वाइप करोगे सो फुल डिस्प्ले के अंदर कंट्रोल सेंटर है वो यहाँ पर आ जाता है। और अब आप लोगों को इसका जो फाइनल लुक है वो यहाँ पर कुछ इस प्रकार से देखने को मिलता है। ब्राइटनेस स्लाइडर है वो तो आपको काफी ज्यादा यहाँ पर फास्ट देखने को मिलता ही है। उसी के साथ साथ आप लोगों को यहाँ पर बहुत सारे टॉगल्स हैं वो देखने को मिल जाते हैं। वाईफाई का टॉगल है वो आपको मिल जाता है और मोबाइल डाटा का टॉगल मिल जाता है, जिसकी साइज है वहाँ पर काफी ज्यादा बड़ी है। और वीवो ने इस पर एक काफी अच्छी चीज है वो ये भी ऐड करी है कि एडिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके मान लो आपको यहाँ पर मोबाइल डाटा की जगह फ्लैश लाइट का ऑप्शन लगाना है तो वो चीज यहाँ पर पॉसिबल है। लेकिन मेरे हिसाब से आप लोगों को वाईफाई या फिर मोबाइल डाटा, मोबाइल डाटा या फिर ब्लूटूथ, इन तीन ऑप्शन की ज्यादा नीड है वहां पर हो सकती है, तो इन्हीं दो ऑप्शन को आप लोग यहाँ पर अप्लाई करके रख सकते हो। नीचे की तरफ अगर आप लोग इनको राइट और लेफ्ट साइड में स्वाइप करोगे तो बाकी के जो ऑप्शन है उनको आप लोग यहाँ पर ट्राई कर पाओगे। बाकी सेटिंग वाले ऑप्शन के अंदर जाने के बाद में सेटिंग का भी जो लेआउट है वहां पर काफी ज्यादा चेंज हो चुका है। फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोगों को नए लोगोज हैं वो देखने को मिल जाते हैं और नए जो टेक्स्ट है, फॉन्ट आप लोग जिसको कहते हैं, वो भी आप लोगों को यहाँ पर चेंज देखने को मिलते हैं। बाकी लॉक स्क्रीन एंड वॉलपेपर के आप लोग जाओगे तो वॉलपेपर चेकआउट कर लेते हैं, आप लोगों को नए वाले मिलते हैं या फिर नहीं। बाकी ये कुछ सजेशन आएंगे तो इनको आप लोग एग्री डिसएग्री कर सकते हो। तो वही आप लोगों को सेम वॉलपेपर्स मिल जाते हैं। आप लोग मुझे बता सकते हो कि ये वाले वॉलपेपर्स हैं वो आपके फ़ोन के अंदर पहले भी थे या फिर इस बार नए यहाँ पर ऐड किए गए हैं। नेक्स्ट चेंज के बारे में बात करें तो वो आपको मिलेगा ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के अंदर। सबसे पहले तो हम लोग इसके अंदर चले जाते हैं और इसको सबसे पहले करते हैं इनेबल। सबसे पहले यहाँ पर आप लोग देख सकते हो एक आप लोगों को लेआउट है वो देखने को मिलता है नया ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का। तो ये कुछ स्पेस, मून या फिर कह सकते हो गैलेक्सी, तीनों को मिला के यहाँ पर एक ऑलवेज ऑन डिस्प्ले की नई डिजाइन है वहाँ पर क्रिएट की गई है, जिसका नेम है ब्यूटी ऑफ ह्यूमैनिटी। और ये कुछ इस प्रकार से यहाँ पर लगेगा। आप लोग इसका लाइव डेमो है वो यहाँ पर देख सकते हो। नीचे टाइम है, डेट है, बाकी हमारे फोन की बैटरी परसेंटेज है वो भी आपको मिल जाएगी। तो एक बार हम लोग इसको अप्लाई करके देखते हैं कैसा यहाँ पर ये लगता है। तो गाइज ये कुछ इस टाइप का लेआउट है। बाकी मैं आपको वीडियो में आगे नहीं अभी ही बता देता हूँ कि आप लोगों को जल्दी ही एक नया फीचर है वो मिलने वाला है। उससे क्या होगा, आपके फोन का ये वाला जो टाइम है वो यहाँ पर यहाँ पर रहेगा और जैसे आप लोग ऑलवेज ऑन डिस्प्ले से लॉक स्क्रीन के अंदर जाओगे सो एक नई एनिमेशन है वो जल्दी ही यहाँ पर क्रिएट होगी और ये वाला जो फीचर है वो जल्दी ही आने वाला है। हो सकता है FuntouchOS 14.1 update के अंदर या फिर FuntouchOS 15 update के अंदर। डिस्प्ले मोड का आप लोगों को कुछ इस टाइप का यहाँ पर जो लेआउट मिल जाता है। इसके अंदर आपको तीन कैटेगरी मिल जाती है, बाकी नोटिफिकेशन का आप लोगों को लेआउट मिल जाता है। तो ये मेरे हिसाब से काफी एक अच्छी चीज आपको मिलती है कि नोटिफिकेशन है उसके आइकन्स है वही आपको शो होंगे और आप लोगों को कौन कौन से आइकन्स शो करवाने हैं उसका भी आप लोगों को यहाँ पर ऑप्शन चूज करने का मिल जाता है। जैसे कि मुझे यहाँ पर इंस्टाग्राम का नोटिफिकेशन चाहिए तो इसको मैं यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ। अगर इसका नहीं चाहिए, मैसेंजर का चाहिए या फिर मैसेजेस का चाहिए तो उसको मैंने यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया है। बाकी इसके अंदर ओनली 4 एप्लीकेशन है वही ऐड होती है। बाकी फ्यूचर के अंदर हम लोग ज्यादा एप्लीकेशन है उनको भी यहाँ पर ऐड कर पाएंगे। बस इतना ही यहाँ पर चेंजेस है वो किया गया है ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के अंदर। अब बात करते हैं लॉक स्क्रीन सेटिंग के बारे में, मतलब कि लॉक स्क्रीन कस्टमाइजेशन के बारे में। तो लॉक स्क्रीन स्टाइल का आप लोगों को ऑप्शन मिल जाता है। इसके अंदर हम लोगों को एक ही मिलती है। ऊपर की तरफ आप लोगों को कस्टम लॉक स्क्रीन का ऑप्शन मिल जाता है। अब आप लोगों को इसका लेआउट है वो आप लोग देख सकते हो, फुल्ली कस्टमाइजेबल है। सबसे पहले तो ये वाले विजेट्स है वो आप लोग चेंज कर सकते हो। जैसे कि अभी फोन का है तो कैमरा वाला अप्लाई करना है तो वो हमने यहाँ पर कैमरे का अप्लाई कर लिया, फोन का कर लिया तो कैमरे का ऑटोमेटिकली यहाँ पर आ चुका है। बाकी गाइस आप लोग देख सकते हो आपको ये टाइम मिल जाता है। जैसे आप लोग इस पर क्लिक करोगे इसके आप लोगों को तीन अलग-अलग डिजाइन्स मिल जाती है। सो दो जो डिजाइन आपको पसंद है वो आप लोग अप्लाई कर सकते हो। फॉन्ट्स है उसको चेंज करने का आपको ऑप्शन मिल जाता है और इसके आप लोगों को टोटल एट नए फॉन्ट्स हैं वो देखने को मिलते हैं। FuntouchOS 14 का अपडेट है वो काफ़ी ज़्यादा कस्टमाइजेबल है, जबकि FuntouchOS 13 के अंदर आप लोगों को ये सारी ही चीज़ें वहाँ पर मिसिंग देखने को मिलती थी। तो इसके अंदर मेरे को तो सबसे पहले तो भाई देखो एक तो ये वाला पसंद आया, बाकी ये वाला भी काफ़ी सही है और ये वाला भी काफ़ी सही है। काफ़ी लोगों को ये दो पसंद आ सकते हैं, तो वो आपकी चॉइस के ऊपर डिपेंड करता है, जो आपको पसंद है वो आप लोग लगा सकते हो। यहाँ पर आपको एक कलर का ऑप्शन मिल जाता है, बाकी सेकंड नंबर पे एक ऑप्शन मिलता है जो कि ऑटोमेटिकली आपका जो वॉलपेपर है ना उसके हिसाब से ये कलर को पिक करेगा। तो ये मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है, आप लोग खुद ही इस चीज को यहाँ पर लगा सकते हो। जैसे कि ग्रीन कलर है वो हमने यहाँ पर सेलेक्ट किया है, इसकी इंटेंसिटी आप लोग कम ज्यादा कर सकते हो। यहाँ पर इसकी इंटेंसिटी कम हो चुकी है, यहाँ पर इसकी इंटेंसिटी ज्यादा ज्यादा हो चुकी है। तो ये सारे आप लोगों को इसके अंदर चेंजेस हैं वो देखने को मिल जाते हैं। बाकी नीचे की तरफ आप लोगों को एड क्विक इन्फॉर्मेशन का ऑप्शन मिल जाता है, तो सिग्नेचर वगैरह अपना जो नेम है कोई भी वो आप लोग सारी चीजें यहाँ पर कर पाओगे। बाकी अभी के टाइम के अंदर आप लोग देख सकते हो मेरी वाली लॉक स्क्रीन है वो काफी ज्यादा सिंपल है, ज्यादा कस्टमाइजेशन है वो मैंने यहाँ पर नहीं करके रखी है। ऊपर की तरफ आप लोगों को जो स्टेटस बार देखने को मिलता है वो भी इस बार काफी ज्यादा आप लोगों को अलग देखने को मिलता है अगर आप लोग इसको कंपेयर करते हो FuntouchOS 13 update के साथ में। ये वाला जो मैंने यहाँ पर विजेट है वो अप्लाई करके रखा है, क्लॉक विजेट, उसको अप्लाई करना काफी ज्यादा सिंपल है। काफी लोग पूछते हैं इस चीज के बारे में, तो आपको बता देता हूँ। यूट्यूब को ओपन करना है और सिंपली आप लोगों को सर्च करना है क्लॉक विजेट Sahej sain. तो गाइज ये चार टेक्स्ट आपको सर्च करने, आपके सामने मेरी ये वाली वीडियो आ जाएगी जिस पे 40,000 व्यू है, तीन मिनट की वीडियो है। तीन मिनट के अंदर आपको बताया है थाउजेंड प्लस अलग-अलग डिजाइन है वो आप लोग कैसे अप्लाई कर सकते हो। बाकी आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई तो आप लोग वीडियो को लाइक कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लेना और आप लोग हमारा Telegram चैनल है उसको भी ज्वाइन कर सकते हो। मैं मिलता हूं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।